Two reading A the Never Never Nest. घोंसले का निर्माण कभी नहीं किया जा सकेगा। आखिर इस चैप्टर का सार क्या है? तो चलिए हिंदी में जानते हैं। इस कहानी में तीन लोग हैं, Aunt Jane, Jack and Jill. Jack और जिल दोनों पति पत्नी हैं। वे न्यू हेम्पस्टेड में एक अच्छे से घर में रहते थे। जेन आंटी एक बार उनको देखने के लिए, मिलने के लिए उनके घर आती है। वे उनको अपना घर दिखाते हैं। जेन आंटी उनका घर देखकर बहुत प्रभावित हो जाती है। उनके पास एक कार, एक पियानो, एक फ्रिज और कई प्रकार की चीज़ें थी। जैक अपनी आंटी को कहता है कि इन सब के लिए वे उनके ऋणी हैं। आंटी जेन सोच में पड़ जाती है कि कहीं उन्हें विवाह के समय उपहार में गलतीवश 200 पाउंड के स्थान पर 2000 पाउंड का चेक तो नहीं दे दिया। आंटी जेन आश्चर्य में पड़ जाती है कि वे इतने अच्छे घर को एक महँगे किराए की रकम के साथ कैसे संभालते हैं। आंटी जेन बिना कुछ बोले स्तब्ध रह जाती है। उनको बताया जाता है कि घर, कार एवं अन्य सभी चीज़ें किस्त में ली गई हैं। आंटी जेन यह जानने की इच्छा करती है कि वे लोग किस्त में कितने पैसे पटाते हैं। जैक गिनती करके बताता है कि वे सात पाउंड आठ शिलिंग और आठ पैसे एक सप्ताह में किस्त पटाते हैं। वे उन्हें बताते हैं कि बाकी पैसे किफ़ायत से अर्थात अलग से और लेकर वे किस्तों में वापस कर देते हैं। आंटी जेन जैक और जिल के लिए बहुत उदास हो जाती है। वो कहती है कि उनके जीवन का उद्देश्य हर चीज़ को नकद में खरीदना चाहिए, उन्हें कोई भी चीज़ किस्त में नहीं खरीदनी चाहिए और वह उनको दस पाउंड का उपहार दे देती है। वह उसके बाद बाहर चले जाती है। जैक उन्हें देखने बाहर चला जाता है। जिल डॉक्टर को नर्स के द्वारा दस पाउंड दे देती है। जब जैक वापस आता है तो उस चेक के बारे में पूछता है और वह बताती है कि उसने उस चेक को जमा कर दिया है। जैक इस बात से नाराज़ हो जाता है। वह कहती है कि एक ही किस्त बाकी थी और अब बचा हुआ उनका ही है। तो बच्चों, ये कहानी आपको कैसी लगी और इसी टाइप से क्वेश्चन आंसर को भी आप लोगों को समझना हो तो ज़रूर बताइएगा।